नमस्कार दोस्तों, ये video editorial compilation for mains का पार्ट है। आप प्लेलिस्ट में जाके एडिटोरियल की वीडियोस पेपर वाइज और टॉपिक वाइज देख सकते हो। और अगर आप दिसंबर 2019 के बाद की वीडियोस को देखना चाहते हो तो वीडियो के नीचे मौजूद ज्वाइन बटन की सहायता से आप मेंबरशिप को ज्वाइन कर सकते हो। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। आप जीएस पेपर टू के इस टॉपिक से आर्टिकल को रिलेट कर सकते हो। क्या है ये ऑपरेशन वंदे भारत? देखो, हमारे देश में जैसे ही लॉकडाउन लगा उससे एक दिन पहले इंटरनेशनल फ्लाइट्स को सस्पेंड कर दिया गया था। तो बहुत सारे भारतीय दूसरे देशों में फंस गए। फ्लाइट्स के सस्पेंड होने की वजह से वो जहां पर थे वहीं पर उनको रुकना पड़ा। वो अपने देश वापस नहीं लौट पा रहे थे क्योंकि इंटरनेशनल ट्रैवल पिछले काफ़ी दिनों से सस्पेंड है। तो अब सरकार एक ऑपरेशन चलाएगी जिसका नाम है वंदे भारत, ताकि पहले हफ्ते में पंद्रह हजार भारतीय जो विभिन्न देशों में फंसे हुए हैं उन्हें वापस में इंडिया में लाया जाए। वैसे तो देखो, जब सरकार ने पूछा उन भारतीयों से जो अभी फिलहाल दूसरे देशों में हैं कि क्या आप इंडिया में आना चाहते हो, तो पांच लाख से लेकर दस लाख के बीच लोगों ने रजिस्टर करवा दिया। लेकिन सरकार अभी फोकस कर रही है उन लोगों पर जो या तो देखो किसी मेडिकल इमरजेंसी को फेस कर रहे हैं, जैसे कोई वुमन प्रेग्नेंट है, स्टूडेंट्स जिनके पास अभी कोई एकोमोडेशन नहीं है, या फिर वो लोग जिनका वीज़ा एक्सपायर हो रहा है, जिनको जल्द ही डिपोर्टेशन का शिकार होना पड़ सकता है, तो इनको प्रायोरिटी दी जाएगी। इनको पहले फेज में विभिन्न देशों से भारत में लाया जाएगा। इसके बाद बाकी जो लोग आना चाहते हैं धीरे-धीरे करके उनको लाया जाएगा। आर्टिकल में कहा जाता है, देखो ये जो भारतीय आना चाहते हैं भारत में, उनको वैसे ग्रेटफुल होना चाहिए डिप्लोमेट्स का। इंडिया के डिप्लोमेट्स ने फिलहाल की सिचुएशन में अच्छा काम किया क्योंकि दूसरे देशों में जो भारतीय फंसे हुए थे उनके लिए एकोमोडेशन अवेलेबल करवाना या फिर फूड अवेलेबल करवाना, शेल्टर कैंप्स इस्टेब्लिश करना, ये सारे काम इंडियन डिप्लोमेट्स के द्वारा दूसरे देशों में फंसे भारतीयों के लिए किए गए। इवन देखो जो एयरलाइंस के पायलट्स होंगे वो भी, उनको भी इन्फेक्शन का डर होगा, लेकिन फिर भी वो चिंता ना करते हुए जाएंगे फ्लाइट्स लेकर और भारतीयों को वापस लेकर आएंगे, तो उनकी भी सराहना की जानी चाहिए। और देखो जो भारतीय वापस लौटेंगे उनको चौदह दिनों के लिए कंपलसरी क्वारंटीन करना होगा। इसके लिए सरकार को पहले से फैसिलिटीज़ तैयार करके रखनी चाहिए क्योंकि ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। आप पहले से ही जो क्वारंटीन सेंटर्स हैं, मेक शिफ्ट सेंटर्स हैं, उनको तैयार रखो क्योंकि इतने बड़ी संख्या में भारत भारतीय जब आएंगे तो व्यवस्था नहीं होगी, तो सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं होगा, सिचुएशन गड़बड़ा सकती है। इसके बाद आर्टिकल में ये बोला जाता है, देखो, अब विभिन्न देशों की इकोनॉमिक सिचुएशन खराब है, खास करके वेस्ट एशियन कंट्रीज़ की। तो बहुत से भारतीय जो पहले वहाँ पर गए हुए थे उनको अपनी जॉब से हाथ धोना पड़ेगा, तो वो भी वापस इंडिया में आने की कोशिश करेंगे। तो इसके लिए भी विभिन्न राज्यों की सरकारों को पहले से अपने आप को तैयार करना चाहिए, ना सिर्फ आवश्यक फैसिलिटीज़ जैसे क्वारंटीन फैसिलिटीज़, बल्कि उनको रोजगार के साधन उपलब्ध करवाना, ये भी सरकार की जिम्मेदारी है। तो विभिन्न सरकारों को अपने आप को इस चुनौती के लिए तैयार करना होगा। ये थी हमारी आज की डिस्कशन। इस डिस्कशन में फिलहाल इतना ही है। Thank you, thank you very much for discussion.